नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel SK junior 30 पर। आइए हम जीके के कुछ टॉपिक को आपके सामने लाया हूं जो कि हर एग्जाम के व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। जीके पढ़े और युद्ध संबंधी डेट ना जाने, ऐसा हो नहीं सकता है। इसलिए हम वैसे आ, उस जीके को विश्लेषण करने जा रहा हूं जो कि ना बदलने वाला नहीं है, जैसे करंट अफेयर्स टाइप का नहीं है, ये चलते आ रहा है, आज पढ़ना है कल पढ़ना है, ये चेंज होने वाला नहीं है, इसलिए इस टॉपिक को बढ़िया से रट लेंगे। तो पहला मेरा क्या है कि तराइन का पहला युद्ध कब हुआ था? क्वेश्चन रहेगा, तराइन का पहला युद्ध कब हुआ है? ग्यारह सौ इक्यानवे एडी में हुआ है कि बीसी में हुआ है? तो एडी में हुआ है। एडी मतलब एनो डोमिनी है ना, ईसा के जन्म के बाद। उसके बाद क्या है कि कौन कौन लड़ा, दूसरा क्वेश्चन बन सकता है यहाँ से, पृथ्वीराज चौहान वर्सेस मोहम्मद गौरी, इसमें जीता कौन? ये भी देखिए एक ही लाइन से कितने क्वेश्चन आ सकते हैं। तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ? ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, एडी में हुआ है ना, एडी बीसी भी ऑप्शन दे सकता है आपको छकाने के लिए। पृथ्वीराज चौहान वर्सेस कौन कौन लड़ा? पृथ्वीराज चौहान वर्सेस मोहम्मद गौरी, कौन इसमें विजयी हुए यानी जीता कौन? तो पृथ्वीराज चौहान। ये ध्यान रखिएगा, जिसमें हम टिक कर देंगे वो जीत गया, जीता हुआ मतलब जीता कौन, तो ये हम विजयी लिख देते हैं भी। आगे बढ़ते हैं, तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? ग्यारह सौ बिरानवे ईस्वी में, just one year after, one year after फिर से बैक होके मोहम्मद गौरी पृथ्वीराज चौहान दोनों लड़े। मोहम्मद गौरी हार गया था फर्स्ट वाला में, सेकंड वाला में फिर से अलग तैयारी के साथ वो आए और इससे लड़े। तो क्या हुआ इसमें, पृथ्वीराज चौहान अबरी बार हार गया, मोहम्मद गौरी जीत गया और फिर पृथ्वीराज चौहान की मृत्यु हो गई, यानी उसे तीर लग गया और वह मर गए। आगे बढ़ते हैं, चंदावर का युद्ध। चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ है। अगर आप क्रोनोलॉजी के हिसाब से सोचिए तो दो साल बाद आपको याद रखने में भी आसान होगा। इसमें कौन-कौन लड़ा? मोहम्मद गौरी और जयचंद। ये जयचंद कौन था, आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताना चाहूँगा। जयचंद पृथ्वीराज चौहान का एक तरह से ससुर थे, ससुर, क्योंकि पृथ्वीराज चौहान एक लड़की से लव करते थे जो कि जयचंद की बेटी थी, उसी से शादी किए थे और पृथ्वीराज चौहान को हराने के लिए आमंत्रण के रूप में मोहम्मद गौरी को बुलाया था इसने कि चलो भाई मेरे यहाँ और पृथ्वीराज चौहान जैसे आदमी योद्धा को हरा दो। जयचंद ही ने ही ऐसा, अगर आप पढ़ेंगे इतिहास बढ़िया से तो इतिहास का इनको गद्दार कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं हम, डिटेल में नहीं जाना चाहेंगे। चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे एडी लिखते जाइए, कोई दिक्कत नहीं है, या ईस्वी लिखिए। अलेवन नाइन्टी फोर मोहम्मद गौरी वर्सेस जयचंद। इसमें क्या हुआ, जयचंद की हार हुई यानी विजय हो गया। बाद में देखिए मोहम्मद गौरी जयचंद को भी हरा दिया, जबकि जयचंद ही मोहम्मद गौरी को इंडिया लाने वाले में से थे। आगे बढ़ते हैं। पानीपत को, पानीपत का तीन युद्ध लड़ा गया है। पानीपत का पहला युद्ध, दूसरा युद्ध, तीसरा युद्ध, तीनों को मैं एक साथ लिखा हूँ ताकि आपको बढ़िया से याद हो जाए, कंफ्यूजन मिट जाए। देख लीजिए क्या है। पानीपत का पहला युद्ध 1526 में बाबर वर्सेस इब्राहिम लोदी। बाबर विजयी रहा, बाबर विजयी रहा यानी जीत गया, बाबर जीत गया। सब एडी की लड़ाई है। पानीपत का पहला लड़ाई 1526 में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, बाबर विजयी हुआ। आगे बढ़िए, पानीपत का दूसरी लड़ाई सेकेंड बैटल लड़ाई 1556 में, ये एक बार पूछा था इसमें ईस्वी भी, 5 नवंबर इसका डेट याद रखिएगा। 1556 ईस्वी में अकबर और हेमू के बीच हुआ। हेमू के बारे में थोड़ा सा सुन लीजिए। हेमू एक ऐसा खिलाड़ी था, लड़ाई करने में इतना माहिर था कि ये टोटल 24 युद्ध लड़े थे, 22 युद्ध इसने जीते थे। अकबर के साथ इसका कंडीशन क्या हुआ, अकबर से क्यों हार गया ये? पूरा युद्ध जीतने के बाद सेकंड युद्ध पानीपत की दूसरी लड़ाई लगभग इसके हैंड में आ गया था, लेकिन क्या हुआ कि लास्ट में अकबर का उसके आंख में तीर लग जाने के कारण हेमू हार गया और फिर से अकबर विजयी हो गया, है ना। अकबर ही विजयी रहा, इसमें याद रखिएगा कौन विजयी रहा, अकबर। आगे बढ़ते हैं, सेकेंड युद्ध हो गया 1556, डेट याद रखना है कौन कौन लड़ा है, अकबर और हेमू, तो इसमें अकबर विजयी रहा। आगे बढ़ते हैं, <clears throat> अंतिम हिंदू शासक था हेमू। आगे बढ़ते हैं, पानीपत की तीसरी लड़ाई थर्ड बैटल कब हुआ, 1761। कौन कौन लड़ा, अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच। अहमद शाह अब्दाली विजय रहा, मराठा की हार हुई थी। ये याद रखिएगा, कौन जीता कौन हारा ये जानना जरूरी है, कभी-कभी पूछा जाता है। ये जी विजयी रहा, मराठा हार गई थी। अब आइए खानवा का युद्ध। खानवा का युद्ध 1527 ईस्वी में कौन कौन लड़ा, बाबर और राणा संगा। बाबर विजयी रहा। खानवा का युद्ध 1527 में हुआ, बाबर और राणा संगा के बीच हुआ, बाबर विजयी रहा। आगे बढ़ते हैं, चंदेरी का युद्ध। चंदेरी का युद्ध 1528 ईस्वी में बाबर और मेदिनी राय के बीच हुआ था, बाबर विजयी रहा। जितने भी बाबर देख रहे हैं सब विजयी रहा। आपको याद रखने में भी आसान होगा, इसीलिए हम कॉमन टाइप का लिखे हैं ताकि एक साथ लिखे हैं, बीच में कोई नहीं आए। अब आइए घग्गर का युद्ध। घग्गर का युद्ध 1528 में, तीनों एक साथ है, 27, 28, 29। आप क्रोनोलॉजी को बढ़िया से समझ लीजिएगा तो याद रहेगा। घग्गर का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस में, ट्वेंटी नाइन है ना, फिफ्टीन ट्वेंटी नाइन ईस्वी में, ईस्वी एडी, बाबर वर्सेस अफगान, बाबर जीता अफगान शासक, है ना। और यहाँ पर सेकेंड युद्ध क्या है, चंदेरी का युद्ध पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में बाबर और मेदिनी राय, बाबर जी विजयी रहा, यहाँ भी बाबर विजयी रहा। आगे बढ़ते हैं, चौसा का युद्ध, चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में हुआ है, शेरशाह और हुमायूं के बीच। शेरशाह सूर वंश का था, बाबर मुगल वंश के थे, है ना, अफगान, आ, अफगानी था। शेरशाह, शेरशाह विजयी रहा, इसमें कौन विजय रहा, शेरशाह, हुमायूं को मात खानी पड़ी। कन्नौज का युद्ध, कन्नौज का युद्ध पंद्रह सौ चालीस में हुआ, शेरशाह वर्सेस हुमायूं, इसमें भी हुमायूं की हार हुई, शेरशाह ही विजय रहा। बाबर के बाद हुमायूं, है ना। अगर मुगल बादशाह को हम सजाएंगे तो देख लीजिए ध्यान से, पहले बाबर आया, बाबर, हुमायूं, शाहजहां, अकबर, पहले अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। ये ध्यान रखिएगा, ये आपको याद कर लेना है। बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, ये बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है, इसको सजाने दिया जाता है, इसके बाद कौन, इसके बाद कौन, या फिर तीन को किसी एक तीन सात तीन ऑप्शन लिख दिए, चार ऑप्शन सजा हुआ रहेगा, किसी में नहीं रहेगा, तो वो आपको चुनना है। तो ये इस टर्म को याद लिख कर लीजिएगा, क्योंकि इनका बेटा ये, इनका बेटा ये, इनका बेटा ये, इनका बेटा, इस टाइप से आया है, रेगुलर है, मुगल वंश के हैं, तो इनको याद करना आपको जरूरी है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। चौसा का युद्ध में उनचालीस में हुआ, चौसा थर्टी नाइन, फिफ्टीन थर्टी नाइन ईस्वी में शेरशाह और हुमायूं, शेरशाह विजयी रहा यानी भीनर रहा। कन्नौज का युद्ध पंद्रह फिफ्टीन फोर्टी में शेरशाह विजयी रहा, हुमायूं। अब आएंगे तालीकोटा का युद्ध। तालीकोटा के युद्ध पंद्रह सौ पैंसठ में विजयनगर साम्राज्य का पतन हुआ। पूछा जाता है विजयनगर का पतन किस युद्ध के दौरान हुआ, किस युद्ध के बाद हुआ विजयनगर का पतन, यानी विजयनगर साम्राज्य का विध्वंस हो गया, खत्म हो गया, है ना। तो तालीकोटा का युद्ध पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में बहुत ही इंपॉर्टेंट। इस युद्ध का दूसरा भी नाम है राक्षस तंगड़ी का युद्ध, है ना, तालीकोटा का युद्ध या राक्षस तंगड़ी का युद्ध पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य का पतन हुआ। आगे बढ़ते हैं, हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर में से फिफ्टीन सेवेंटी सिक्स ईस्वी में, है ना, एडी में अकबर वर्सेस महाराणा प्रताप, अकबर वर्सेस महाराणा प्रताप, इसमें अकबर विजयी रहा। ऐसे इस युद्ध का कहा जाता है कि महाराणा प्रताप कभी हारे नहीं थे, कहीं और ही भाग गए थे वो अलग बात है, जीते नहीं थे, है ना, लेकिन अकबर का ही विजय घोषित हुआ। चलिए हम इसके बाद वाले युद्ध को देखते हैं, जो कि आगे हम।